Five, four, three, two, one. उपसभापति महोदय, शिक्षा प्रणाली के प्रति असंतोष का यह सिलसिला कई वर्ष पहले शुरू हुआ था और वह केवल हमारे देश तक सीमित नहीं है। इसका कारण यह है कि समाज और विश्व में तेजी से परिवर्तन आ रहे हैं और विश्व के विभिन्न भागों में जो परिवर्तन हो रहे हैं तथा जो नए प्रयोग किए जा रहे हैं, उनके कारण किसी के लिए भी यह संभव नहीं हो पाया है कि वे नौजवानों की परिवर्तनशील आवश्यकताओं को समझते हुए उनकी पूर्ति के प्रयास करें या उनके सम्मुख वे बातें रखें जिनकी उनसे प्रत्याशा है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि हम निराश हो जाएँगे। कोई शक नहीं कि बड़े परिवर्तन अपेक्षित हैं और मुझे यह देखकर प्रसन्नता है कि केंद्र में और राज्यों में शिक्षा मंत्रालय इस ओर गंभीरता से ध्यान दे रहे हैं। कुछ नए कार्यक्रमों की शुरुआत हो चुकी है और कुछ अन्यों की योजनाएँ बनाई जा रही हैं। मैं नहीं समझती कि आप, मैं, छात्र आपके द्वारा प्रस्तावित परिवर्तनों से संतुष्ट हो जाएगा, लेकिन साथ ही हमें इस तथ्य को भी स्वीकार करना होगा कि जो व्यवस्था विद्यमान है उसमें अचानक कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। आपको ऐसे ढंग से काम करना होगा कि आप जो कुछ भी करें उसका कोई परिणाम निकले और केवल शिक्षा प्रणाली को यूँ ही हिला डुलाकर न रख दे। हम जानते हैं कि अगर कोई छोटी सी भी गड़बड़ी होती है तो छोटे बड़े आंदोलन शुरू हो जाते हैं और मैं नहीं सोचती कि जितने आंदोलन शिक्षा को लेकर आजकल चल रहे हैं उनसे ज़्यादा चलने से कोई भी लाभ हो सकेगा। मैं यहाँ निर्धारित धनराशि में बढ़ोतरी या कटौती को बहाल करने की घोषणा करने नहीं आई हूँ। मैं देख रही हूँ कि मंच पर मंत्री महोदय मौजूद हैं जो योजना आयोग से संबद्ध हैं और प्रोफेसर चक्रवर्ती भी हैं और मुझे कोई संदेह नहीं कि उन्होंने आपके कथन में उठाए गए मुद्दों पर ध्यान दिया होगा।
शिक्षा मंत्री को मालूम है कि मंत्रिपरिषद में मैं उनके कार्यक्रमों की एक सबसे कट्टर समर्थक हूँ। लेकिन हमारे सामने, राष्ट्र के सामने बहुत ही कठिन वित्तीय स्थिति अवश्य है। और यह कहना ठीक नहीं होगा कि अगर किसी काम के लिए अपेक्षाकृत कम धन का निर्धारण होता है तो वह हम महत्वपूर्ण होता है। लेकिन जब प्राथमिकताएँ निर्धारित करने का प्रश्न हो तो सबसे ऊँची प्राथमिकता रोज़मर्रा की आवश्यकता की चीज़ों को देनी होती है। इसीलिए कृषि और कृषि के लिए सहायक उद्योग को सर्वोच्च प्राथमिकता देनी होती है। मैं जानती हूँ कि अगर ऐसा करते हुए आपके सम्मुख ठोस वर्तमान न हो तो इसके कुछ सीमा तक भविष्य की कीमत पर ही किया जा सकता है। आपको दीवारें बनाने से पहले नींव मज़बूत करनी होती है और फिर पहली मंजिल और दूसरी मंजिल की ओर ध्यान देना पड़ता है। उपसभापति महोदय, अभी पिछले दिनों मैं स्वास्थ्य मंत्रालय के लोगों से मिल रही थी। हम यह नहीं कह सकते कि स्वास्थ्य का महत्व किसी भी प्रकार से कम है, क्योंकि अगर स्वास्थ्य ठीक न हो तो शिक्षा भी ठीक से नहीं मिल सकती। बीमार बच्चों या आबादी को शिक्षा से कोई लाभ नहीं मिल सकता। तो आप देखें कि अनेक समस्याएँ हैं जो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और प्रत्येक का हमारे वर्तमान और भविष्य के लिए बहुत ज़्यादा महत्व है। लेकिन हम इन सब प्राथमिकताओं को संतुलित ढंग से लेने की कोशिश करते रहते हैं। आपसे हमारा यह अनुरोध है कि आप इस अवधि की कठिनाइयाँ दूर करने के लिए हमें सहयोग दें और हमारी कठिनाइयों को समझें। यह बहुत लंबी अवधि नहीं है, लेकिन जब तक भी यह रहेगी, हम सब के लिए कठिनाइयाँ पैदा करेगी।
मैं कटौतियों के बारे में विस्तार से कुछ नहीं कहना चाहूँगी, लेकिन मुझे बताया गया है कि शिक्षा के लिए पिछले वर्ष कमोबेश वही राशि निर्धारित हुई है जो वर्तमान योजना के अंतिम वर्ष में रखी गई थी। यह हो सकता है कि उक्त राशि पर्याप्त न हो। मैं ऐसी बात कह भी नहीं रही हूँ। लेकिन किसी भी शैक्षणिक गतिविधि के अंतर्गत भौतिक साधन उसका एक बहुत छोटा सा भाग होते हैं। उसमें मौलिकता, सृजनात्मकता और नए चिंतन के लिए बहुत गुंजाइश होती है। हमें पढ़ाई के साधनों और प्रशिक्षण के तरीकों में सुधार की आवश्यकता है। जैसा कि मैं कह चुकी हूँ, पाठ्यक्रम जो जगह जगह प्रचलित हैं, पुराने पड़ चुके हैं और उनमें संशोधन आवश्यक हैं। और भी बहुत से सुधार हो सकते हैं। आज भौतिक साधनों की कमी दिखाई देती है। उनके द्वारा हमें शिक्षा में गुणात्मक सुधार की यथार्थ आवश्यकताओं के प्रति और अधिक सजग हो जाना चाहिए। हमने अभी अभी जिन कुछ विचारों को सुना है और जिन्हें आपके प्रस्तावों में स्थान मिला है, वे बहुत अच्छे हैं और उनका मैं पूरी तरह से समर्थन करना चाहूँगी। उदाहरण के लिए औपचारिक शिक्षा के बीच सह अस्तित्व का विचार है, जिससे शिक्षा प्राप्ति के लिए विभिन्न द्वार खुल जाते हैं। और निस्संदेह यह कथन शायद बहुत बार दोहराया जा चुका है कि शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाला एक सिलसिला है तथा जो भी शिक्षा हमें प्रारंभिक, माध्यमिक या उच्चतर कक्षाओं में मिलती है, वह वास्तव में उस शिक्षा को प्राप्त करने के लिए तैयारी रूप में है जो हम शिक्षण संस्थाओं को छोड़ने के बाद पाते हैं, जिसे पाने के लिए हम अपने आप को सक्षम बनाते हैं। अगर हमारे पास किसी चीज़ की कमी हो तो उसकी पूर्ति के दो तरीके होते हैं।
हम या तो यह कहें कि हमारे पास अमुक चीज़ नहीं है और इस संबंध में कुछ भी नहीं कर सकते, या हम अपने चारों ओर निगाह डालकर देखें कि किस चीज़ का इस्तेमाल करके काम निकाला जा सकता है। और जैसा कि मैंने कहा, अपने स्तर पर हमको अवश्य देखना चाहिए।